हेलो बच्चों, welcome back. So last lecture के अंदर हम लोगों ने relations के क्वेश्चन को एक्सप्लोर किया था और ये लेक्चर जो है उसी लेक्चर का सेकंड पार्ट है, यानी कि उसकी कंटिन्यूटी है। लास्ट लेक्चर में हमने सेवन क्वेश्चंस को एक्सप्लोर किया था और इस लेक्चर में भी हम फर्दर आगे कुछ और सात क्वेश्चन को एक्सप्लोर करने वाले हैं। और उसका अगर आपने पहला लेक्चर नहीं देखा है क्वेश्चंस का तो यहाँ यूट्यूब पर अगर आप देख रहे हो तो आई बटन यहाँ कहीं होगा, उस पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आप प्लेलिस्ट के थ्रू उसको देख सकते हो। और अगर आप एप्लीकेशन में देख रहे हो तब तो आपने सीक्वेंस को देखा ही होगा, क्योंकि वहां पर सारी वीडियो वीडियोस सीक्वेंस के अंदर हैं और वहां पर मैंने जो क्वेश्चन हम अभी करने वाले हैं उस क्वेश्चंस को ऑलरेडी पोस्ट किया हुआ है। तो आप पहले ही, जैसा कि मैंने कहा था कि अगर आप एप्लीकेशन में कर रहे हो तो पहले उन क्वेश्चंस को सेल्फ अपने आप करना और उसके बाद इस लेक्चर वीडियो को देखना। तो उम्मीद करता हूं कि आपने उन चीजों को पहले खुद से किया होगा, ठीक है। सो चलो यहां पर बिना टाइम को वेस्ट किए हम लोग डायरेक्टली क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो यहां पर आपका जो क्वेश्चन है वो है आपका, आपकी स्क्रीन पर है, पहले उसको रीड करो एंड then उसके बाद वीडियो को आगे प्रोसीड करना। सो द क्वेश्चन इज, आपके पास एक relation आर है जिसके अंदर जो elements दिए हुए हैं that is one two two three on a set. अच्छा, एक relation गिवन है आपको जिसमें elements हैं आपके पास one two and two three on a set of natural number. तो यहां पर जो सेट है आपके पास नेचुरल नंबर का सेट है और ये जो सेट है आपके पास ऑब्वियसली नेचुरल नंबर का सेट एक इनफाइनाइट सेट होता है, क्योंकि नेचुरल नंबर्स आपके कभी भी खत्म नहीं होंगे। Adding a minimum number of ordered pair so that the enlarged relation is symmetric, transitive and reflexive. तो आपको जो relation गिवन है एज पर द क्वेश्चन, आपको गिवन है relation आर जो कि है one one two two three, one two and two three, ये relation आपको गिवन है। इस relation के अंदर आप मिनिमम कितने elements को ऐड करोगे जो कि नेचुरल नंबर के सेट पर आपने relation को डेवलप किया है कि ये relation आपका symmetric, transitive और reflexive तीनों के तीनों हो जाए, यानी कि इन शॉर्ट मैं कहूं तो equivalence relation बन जाए। तो उसके लिए लॉजिकली हम एक एक स्टेप पे बढ़ते हैं कि पहला चरण जो मुझे पार करना है, मैं यहां पे लिख लेता हूं reflexive, symmetric, transitive. तो मैं पहला चरण लेता हूं reflexive. तो अगर मुझे इसको reflexive बनाना है नेचुरल नंबर के सेट पे, तो इसके अंदर वन वन होना चाहिए, टू टू होना चाहिए, नेचुरल नंबर आपका वन से स्टार्ट होता है, फिर थ्री थ्री होना चाहिए, फोर फोर होना चाहिए, dot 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 and so on. तो यहां पर कितने elements ऐड हो गए आपके, infinite number of elements add हो चुके हैं। इसको ऐड करने से इस relation के अंदर, यानी कि ये वाला पार्ट मैं relation के अंदर अगर लिखूं तो relation में जो ऑलरेडी मौजूद है वो मौजूद है वन टू टू थ्री, और फिर आपके ये elements मैंने ऐड कर दिए। तो अभी के लिए फिलहाल ये relation बन गया मेरे पास reflexive. So right now it is reflexive. अब बारी आती है नेक्स्ट पॉइंट को पकड़ने की, अब हम लेते हैं symmetric. तो देखो reflexive में हमने क्या सीखा है, हमने सीखा है ये reflexive होता है फॉर ऑल के लिए, फॉर ऑल के लिए, इसलिए मुझे सारे नेचुरल नंबर्स का खुद से relation डेवलप करना पड़ा। तो यहां पर इसलिए इनफाइनाइट elements आ गए। बट symmetric के अंदर क्या लॉजिक होता है, if present, तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो ये वाले जो सारे reflexive वाले elements हैं आपके, ये अपने आप में symmetric हैं। तो यहाँ पर इफ अगर वन वन प्रेजेंट है तो वन वन होना चाहिए, यानी कि सेम ही एलिमेंट होना चाहिए, तो एक, एक ही एलिमेंट को दो बार लिखने की जरूरत नहीं होती, इसलिए ये आपका क्या हो गया, symmetric भी हो गया एंड सिमिलरली ये transitive भी होता है। अब बारी आती है कि यहाँ प्रेजेंट क्या है, तो इफ में अगर मैं देखूँ वन टू प्रेजेंट है, वन टू प्रेजेंट है, तो यहाँ पर आपके पास टू वन प्रेजेंट होना चाहिए, टू वन प्रेजेंट होना चाहिए। तो वन टू प्रेजेंट था, मैंने टू वन ऐड कर दिया, तो यहाँ पर ये वाले दोनों पार्ट क्या बन गए आपके, ये दोनों elements अब क्या, अब क्या बन गए, symmetric बन गए। बट टू थ्री भी मौजूद है, तो अब टू थ्री के लिए मैं यहाँ क्या करता हूँ, थ्री टू ऐड कर देता हूँ, और अब ये दोनों पार्ट भी क्या बन गए मेरे, symmetric बन गए। अब ये symmetric हैं, ये वाले पार्ट symmetric हैं, तो पूरा सेट जो बन गया मेरे पास, जो पूरा relation बन गया मेरे पास, वो reflexive भी हो गया, symmetric भी हो गया, क्योंकि symmetric में इफ आता है, फॉर ऑल नहीं होता है। Symmetric के अंदर क्या होता है, इफ, एंड transitive के अंदर भी होता है इफ, अगर मौजूद है तो ऐसा होना चाहिए, ठीक है। अब transitive के लिए देखते हैं, तो भाई symmetric वाला पड़ाव हमने पार कर लिया है, अब बारी है transitive की। तो transitive के लिए हमें क्या करना होगा कि अगर ए बी मौजूद है और बी सी मौजूद है तो ए सी मौजूद होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं देखता हूँ, यहाँ पे थ्री से स्टार्ट करता हूँ, थ्री टू है, तो टू से स्टार्ट होने वाले कौन-कौन से एलिमेंट हैं, ये दोनों एलिमेंट हैं और ये रहा टू टू एलिमेंट है, ठीक है। तो अगर थ्री टू मौजूद है तो मैं लिख लेता हूं, हमने अपना एल्गोरिदम तो डेवलप कर ही लिया था, और फिर ये वाला एलिमेंट लिखता हूं, टू वन लिखता हूं। तो इस हिसाब से अगर मैं इसको देखूँ तो थ्री और वन मौजूद होना चाहिए, तो क्या थ्री वन मौजूद है? आंसर है कि मतलब अगर देखा जाए तो यहां पर थ्री वन मौजूद नहीं है, तो मैं इसके अंदर यहां पर थ्री वन ऐड कर देता हूं। अब थ्री वन ऐड करने से क्या हो गया, ये, ये और ये, ये तीनों मिलके क्या बन गए आपका transitive relation बन गए। क्या बन गए, transitive relation बन गए। अब बढ़ते हैं अगला, थ्री के साथ टू था, तो अब टू और कहां कहां पर है, ये रहा, इसमें भी आपके पास था, तो थ्री टू ले लिया और यहां पर ले लिया मैंने टू थ्री, तो यहां पर होना चाहिए थ्री थ्री। क्या थ्री थ्री ऑलरेडी मौजूद है? यस, वो अवेलेबल है, तो मुझे और कुछ ऐड करने की जरूरत नहीं है। अब ये तीनों मिलके क्या बना देंगे, transitive relation का पार्ट बन जाएँगे। और कहां पर है, थ्री टू आ गया आपके पास, और आपके पास आ गया, अ, टू टू आ गया, तो थ्री टू और यहां पर लेते हैं टू टू, तो इस हिसाब से आना चाहिए मेरे पास थ्री टू, जो कि देखो ऑलरेडी यहां पर प्रेजेंट है। इट मींस ये वाला पार्ट भी आपका transitive बन गया। अब बढ़ते हैं आपके टू वन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। टू वन मैंने लिया, टू वन मैंने लिया, तो वन कहां कहां है, ये रहा और ये रहा। टू वन मतलब वन आगे कहां कहां है, इन दोनों में है, तो two one one two, two one one two, जिससे मुझे क्या मिलेगा, टू टू मिलना चाहिए। और क्या टू टू मौजूद है? यस, टू टू अवेलेबल है। अब बढ़ते हैं टू वन और वन कहां था, वन वन पे, टू वन और वन वन पे, तो यहां पर मेरे पास होना चाहिए टू वन, जो कि ऑलरेडी यहां पर अवेलेबल है, यानी कि ये पार्ट हो गया मेरे पास transitive. अब लेते हैं हम अगले पार्ट को वन टू। देखो अब रूल तो हमें समझ आ ही गया है, टू कहां कहां पर है, इसमें है, इसमें है, बस, ठीक है। तो मैंने लिया वन टू और यहां पे लिया टू वन, तो इस हिसाब से क्या आना चाहिए, वन वन आना चाहिए, जो कि अवेलेबल है। और फिर है मेरे पास क्या था, वन टू है और मेरे पास है टू टू, तो इसके हिसाब से मेरे पास वन टू आना चाहिए, जो कि वो खुद ही है।
तो अगेन यहाँ तक हम लोग कहाँ जा रहे हैं, transitive पर ही हैं। अब आते हैं हम टू थ्री पर आते हैं, तो ये रहा मेरे पास टू थ्री, ठीक है। अब टू थ्री को अगर मैं देखता हूं तो थ्री किस किस की स्टार्टिंग में है, इसकी स्टार्टिंग में है और इसकी स्टार्टिंग में है और इसकी स्टार्टिंग में है। तो यहां से अगर मैं थ्री टू लूं तो टू टू आएगा, अवेलेबल है, ठीक है, डन। अब बढ़ते हैं अगला, थ्री टू ले लिया मैंने, अब बढ़ते हैं टू थ्री है, थ्री कहाँ है और ये रहा थ्री थ्री है, तो यहां पर two, uh, two three three three, तो टू थ्री अवेलेबल होना चाहिए जो कि ऑलरेडी वही वाला पार्ट है, यानी कि अवेलेबल है। अब थ्री वन लेता हूं मैं, ये लास्ट वाला पार्ट लेता हूं, तो यहां पर आना चाहिए टू वन। क्या टू वन अवेलेबल है? यस अवेलेबल है। तो अब यहां पर ये relation बन गया मेरे पास, क्या बन गया, ये बन गया मेरे पास आपका transitive relation. अब थ्री वन को अगर मैं देखूं तो ये थ्री वन मैंने इसको, इसको transitive बनाने के लिए किया था, तो यहां से अगर मैं देखूं थ्री वन है, ठीक है, थ्री वन है और वन कहां पर आता है मेरे पास, अ, वन कहां कहां आ रहा है, यहां पर आ रहा है, यहां पर आ रहा है, तो थ्री वन और फिर लेता हूं मैं वन टू, तो इससे मिलेगा मुझे थ्री टू जो कि अवेलेबल है, ठीक है। और फिर मेरे पास क्या है, वन वन है, तो इससे क्या बनेगा मेरे पास, थ्री कॉमा वन बनेगा जो कि ऑलरेडी अवेलेबल है। यानी कि ये वो minimum number of ordered pairs हो गए जो कि मुझे ऐड करने होंगे ताकि ये वाला relation क्या बन जाए आपका, reflexive, symmetric and transitive बन जाए। तो देखो नॉलेज है तो हम कर पा रहे हैं, अगर फॉर्मूले के भरोसे बैठे होते, वही, अ, लैंग्वेज बोल रहे होते A comma A belongs to R for all A belongs to set A, तो उस तरीके से हम कंफ्यूज होते। बट जब हमने नेचर में इस चीज को एक्सप्लोर किया है, ऑब्जर्व किया है, हम वो भाषा जानते हैं, तो बस उस भाषा के जरिए इस परिस्थिति से बात कर रहे हैं, जवाब हमारे पास खुद ब खुद चलकर आ रहा है, ठीक है। तो देखो हमारा, हमारा जो relation बना वो फाइनली ये निकल कर आया कि आपके पास वन टू था, वन टू था और टू थ्री था, तो उसमें आपने क्या ऐड किया, थ्री कॉमा टू ऐड किया, ठीक है, टू कॉमा वन ऐड किया और वन टू और टू थ्री तो ये रहा, ठीक है, और थ्री वन ऐड किया, थ्री वन ऐड किया और बाकी one comma one, two comma two, two comma two, three comma three and dot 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 so on. और ये relation बन गया आपके पास, ये relation बन गया आपका सीधा reflexive, symmetric, transitive और आप कह सकते हो equivalence relation बन गया। So simple this question is, कितना आसान है ये क्वेश्चन, ठीक है। चलो तो उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ आया होगा और इन क्वेश्चंस के जरिए हम लोग reflexive, symmetric और transitive के बारे में और बेहतर तरीके से समझ गए होंगे। तो क्वेश्चंस का जो हमारा मेन रोल है करने का वो क्या है, अपने ज्ञान को और अ, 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 क्या बोले हम उसको, और संपूर्ण करना और उसमें वृद्धि करना, जो हमें आता है उस, उसको हमें टेस्ट करना, और हम ये कहें कि प्रॉब्लम्स हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी होती है जहां पर हम और ज्यादा लर्निंग ले सकते हैं, ठीक है। चलो तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारे पास क्वेश्चन है कि गिवन अ relation आर, अच्छा ये हाँ one two two three on the set one two three, आपको यहां पर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग एक relation आर दिया हुआ है जिसमें elements हैं आपके पास वन टू वन टू एंड टू थ्री, पिछले क्वेश्चन की तरह वही रिलेशंस हैं। और यहाँ पर जो सेट है आपके पास उसको हम ए सेट लिख लेते हैं, वो है वन टू थ्री। तो यहाँ पर सेट आ गया one two three. The minimum number of ordered pairs which when added to R makes it an equivalence relation. तो यहाँ पर ऑप्शंस दिख ही रहे हैं फाइव सिक्स सेवन एट। तो भाई इसमें कितने नंबर्स बताने हैं कि कितने नंबर ऑफ ऑर्डर्ड पेयर आप ऐड करोगे कि ये relation आपका क्या बन जाए, एक equivalence relation बन जाए। तो यहाँ पर हम उठाते हैं reflexive, symmetric, transitive. जो relation के अंदर ये तीनों क्वालिटी होती है वो relation आपका इक्विवेलेंस होता है। तो शुरुआत करते हैं reflexive से। तो यहां पर reflexive के लिए क्या आता है, फॉर ऑल आता है। reflexive के लिए क्या आएगा, फॉर ऑल आएगा, यानी one one two two three three मौजूद होने चाहिए। तो one one two two three three ये मैंने वहां पर डाल दिया, ठीक है। अब इसमें से कोई भी one one two two three three वाला पार्ट नहीं है, तो ये तीन तो मुझे मिनिमम ऐड करने ही करने हैं, ठीक है। और जो ये, अ, जो ऑलरेडी, अ, मौजूद है उसको मैं ब्लू कलर से लिख लेता हूं ताकि हमें वो अलग से नजर आए, ठीक है। तो तीन एलिमेंट हमने ऐड कर दिए और ये relation बन गया मेरे पास reflexive. तो reflexive वाला पार्ट डन। अब बारी आती है वही चीज symmetric वाला पार्ट आता है। अगर वन टू अवेलेबल है तो टू वन भी अवेलेबल होना चाहिए, जो कि यहां पर मौजूद नहीं है, तो टू वन मैंने ऐड कर दिया। टू थ्री अवेलेबल है तो थ्री टू अवेलेबल होना चाहिए, जो कि अगेन यहां पर नहीं है और वो मैंने यहां पर ऐड कर दिया। तो अभी तक मैं फिलहाल पांच elements को ऐड कर चुका हूं। तो symmetric मेरा ये पार्ट डन, क्योंकि ये और ये symmetric हो गए, ये और ये symmetric हो गए, ये खुद में ही symmetric होते हैं। तो यहां पर symmetric वाला पार्ट भी मेरा डन, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम हमारे transitive की तरफ। तो transitive के लिए हमें क्या करना होगा, transitive के लिए ये transitive है, ये transitive है, ये transitive है, जो सेम के साथ पेयर होते हैं, अपने के साथ ही जो, अ, relation बनाते हैं, वो आपके reflexive भी, symmetric भी, transitive भी, जो एक अलग के साथ बनाते हैं उनसे चेक करते हैं। तो वन टू मौजूद है, तो वन और कहां कहां मौजूद है, वन टू है सॉरी, तो सेकंड एलिमेंट आपका टू है, तो देखो टू कहां कहां मौजूद है, उन चीज को हम हाईलाइट करें तो टू आपका मौजूद है इसमें, ठीक है। वन टू लिया है मैंने, ये ले लिया मैंने वन टू, तो टू आपका यहां पर है और यहां पर है, ठीक है, और इसमें भी है, ठीक है, इसमें भी है। तो हम शुरुआत करते हैं इन दोनों के साथ, वन टू और यहां पर है टू टू, तो इससे मुझे क्या मिलना चाहिए, वन और टू, वन कॉमा टू, जो कि ऑलरेडी अवेलेबल है, वही वन टू मेरे पास आ गया। तो यानी कि ये पार्ट अभी तक मेरा transitive है। अब वन टू के साथ लेता हूं मैं टू थ्री, तो यहां पर मैं टू हटाता हूं और थ्री डालता हूं, तो यहां पर आ जाएगा वन थ्री। क्या वन थ्री अवेलेबल है इसके अंदर? जवाब है नहीं, वन थ्री आपका अवेलेबल नहीं है, तो आपने यहां पर वन थ्री लिख दिया, ठीक है, वन थ्री वाला पार्ट आपने लिख दिया। सो ये वाला पार्ट आ गया आपके पास। देख लो एक बार, वन थ्री अवेलेबल तो नहीं था, नहीं, वन थ्री यहां पर मौजूद नहीं था अभी तक। अब बढ़ते हैं हम, हमने इसका इसके साथ कर लिया, इसका इसके साथ कर लिया, टू वन के साथ करेंगे तो यहां पे टू वन लाते हैं, जिससे मेरे पास आएगा वन वन, जो कि ऑलरेडी मौजूद है, ठीक है। तो ये हो गया अभी तक मेरे पास, ये वाला पार्ट भी मेरा transitive बन गया। अब बढ़ते हैं हम अगले पार्ट पे, टू थ्री पे, ठीक है। तो ये बॉक्सेस हटा देते हैं क्योंकि इसका पार्ट हमारा फिनिश हुआ, इसको अभी हमें करना है, तो ये बॉक्सेस वापस ले आते हैं।
ठीक है, सो यहाँ पर है टू थ्री, तो यानी कि मुझे थ्री से स्टार्ट होने वाले elements को देखना होगा, जो कि है मेरे पास ये रहा, ये रहा, बस ये दोनों है मेरे पास। तो अब मैं लेता हूँ यहाँ पर अपने पार्ट को अगेन थ्री, सॉरी टू थ्री लिया मैंने, टू थ्री लिया और ये थ्री थ्री ले लिया। तो इस हिसाब से मेरे पास क्या आना चाहिए, टू थ्री आना चाहिए, जो कि देखो ऑलरेडी अवेलेबल है। ठीक है, डन, transitive हो गया। अब टू थ्री के साथ थ्री टू लेता हूं, तो यहां पर टू करता हूं तो यहां पर टू आना चाहिए, टू टू भी मेरे पास ऑलरेडी अवेलेबल है। तो अगेन अभी तक ये क्या है मेरे पास, transitive relation है। अब टू वन को लेते हैं, ठीक है, अब तो स्पीड बढ़ा सकते हैं हम लोग, समझ ही गए हैं। टू वन ले लिया, अब वन से शुरू होने वाले कौन कौन से हैं, ये रहा, ये रहा, बस और ये रहा। ठीक है, तो टू वन के साथ वन थ्री लेता हूं तो मुझे मिलेगा टू थ्री। क्या टू थ्री यहां अवेलेबल है? यस अवेलेबल है। ठीक है, अब मैं टू वन के साथ मैं लेता हूं अगला, अगला वन कहां पर है, वन वन है। ठीक है, अगला वन वन है, तो यहां पर आएगा मेरे पास टू वन। क्या टू वन अवेलेबल है? यस अवेलेबल है। ठीक है, अब टू वन के साथ मैं लेता हूं यहां पर अगला वन कहां आता है, वन टू, तो यहां पर वन टू लेता हूं तो इससे मुझे मिलेगा टू टू, अवेलेबल है। अब अगला वन कहां आता है, ये रहा वन टू, वन टू के साथ तो हो चुका है, अच्छा वन टू के साथ ही किया था। अगला वन कौन सा है, कोई नहीं है, यानी कि अभी तक ये क्या हो गया आपका transitive, अभी तक ये transitive चल रहा है। अब थ्री टू लेते हैं, थ्री टू लेते हैं तो ऑब्वियसली टू से स्टार्ट होने वाला कौन सा, ये रहा और ये रहा और ये रहा। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं टू टू के साथ, तो इसमें आएगा मेरे पास थ्री टू, जो कि ऑलरेडी अवेलेबल है, थ्री टू ये रहा। अब टू टू वाला पार्ट हो गया, अब आते हैं टू थ्री वाले पार्ट पे, तो इससे मुझे थ्री थ्री मिलेगा जो कि ऑलरेडी अवेलेबल है, डन। अब टू थ्री के बाद आते हैं हम लोग यहाँ पर टू वन, टू वन पर आते हैं, तो इससे मुझे थ्री कॉमा वन मिलेगा और थ्री कॉमा वन यहाँ पर है या नहीं है, थ्री टू टू वन, तो क्या थ्री कॉमा वन मौजूद है? जवाब है नहीं, थ्री कॉमा वन मौजूद नहीं है, तो थ्री कॉमा वन यहां पर मेरे पास आ गया। ठीक है, थ्री कॉमा वन मुझे ऐड करना होगा। अब यहां पर थ्री कॉमा वन आ गया, और हां इससे एक गलती और पकड़ी गई, अपनी ही ऑब्जर्वेशन में एक गलती और पकड़ते हैं। जब मैंने इन चीजों को, जो मैंने एडिशनल एक एलिमेंट ऐड किया था transitive बनाने के लिए, जिसको मैंने रेड कलर से लिखा है, रेड कलर से वो एलिमेंट है जो transitive बनाने के लिए मैं ऐड कर रहा हूं। तो अगर मैं अभी तक इसको ऐड नहीं किया था तो अभी ये symmetric भी नहीं था। symmetric तब होता जब यहां पर थ्री वन मौजूद होता। तो यहां से एक लर्निंग मिली, हमारे इस पार्ट से ही हमें एक लर्निंग मिल गई, और वो लर्निंग क्या है कि देखो symmetric वाला पड़ाव हमने पार कर लिया था, लेकिन जब transitive के लिए मैंने एक एलिमेंट एक्स्ट्रा ऐड किया तो उसको भी पूरा symmetric होना चाहिए नहीं होना चाहिए, वो चीज के लिए मुझे वापस से symmetric, symmetric वाले प्रॉपर्टी को चेक करना पड़ेगा। तो यहां से ये लर्निंग हम लेकर आगे बढ़ेंगे। ठीक है, मैं भी यही मान रहा था कि symmetric वाला पार्ट डन हो चुका है, लेकिन जैसे ही वन थ्री को देखा और थ्री वन को देखा तो दिमाग में स्ट्राइक किया, यानी कि हमें अपनी सारी इंद्रियों को चालू करके रखना है। यकीन मानो ये मुझे सच में नहीं पता था, मुझे लग रहा था symmetric वाला पार्ट डन हो चुका है, लेकिन जैसे थ्री वन और वन थ्री को देखा तभी ये बात रियलाइज हुई। तो जैसे ये बात रियलाइज हुई एक लर्निंग मिली हमें, यानी कि हमारी ऑब्जर्वेशन से ही हम लोग मल्टीपल लर्निंग्स को ले सकते हैं। और वो लर्निंग क्या मिली कि यार वन थ्री था तो वन थ्री को symmetric कहां बना पा रहा था मैं। अगर मैं सिर्फ अभी मान लो कि थ्री वन की जरूरत ही ना पड़ती, ऐसा अज्यूम करो कि थ्री वन की जरूरत नहीं पड़ती और transitivity फॉलो हो जाती, मान लो कोई और, कोई और वैल्यू होती, transitivity फॉलो हो जाती, बट symmetric, symmetric प्रॉपर्टी जो है आपकी वो यहां पर कैंसिल हो जाती। तो यहां पर आपका अब खैर transitivity इस क्वेश्चन के अंदर transitivity ऐड होने की वजह से ही ये आपका symmetric वाला पार्ट भी आ गया है।
तो अभी हमें चिंता करने की जरूरत नहीं है इस क्वेश्चन के लिए। तो यहाँ पर ये symmetric भी हो गया है और अब सारे elements आपके जो यहाँ पर मौजूद हैं वो reflexive भी है, symmetric भी है और transitive भी हैं। तो जो elements मौजूद थे वो मैंने ब्लू कलर से लिखे थे, जो elements मैंने ऐड करे हैं वो ब्लैक और रेड कलर से लिखे, तो उनको काउंट करें तो 1 2 3 4 5 6 7। तो यहाँ पर आई कि हमने 7 elements को ऐड किया, तो इसका आंसर हो जाता है आपका नाइन्थ का सी सेवन। तो चेक करें, यस इट्स नाइन्थ का सी सेवन इसका आंसर है। सो देखो, लर्निंग हर जगह से लेनी है, ठीक है। और यहाँ से आप समझो कि हमें जब सेल्फ स्टडी करनी है तो कुछ इसी प्रकार से करनी है, कोई नोट्स वोट्स रट रट के हमें क्वेश्चंस नहीं करने हैं, वो रास्ता पूरा गलत है। यकीन मानो, मतलब ट्रेडिशन से हटके बोल रहा हूं, क्योंकि हमारा ट्रेडिशन जो चल रहा है एजुकेशन सिस्टम के अंदर वो ये चल रहा है कि इंपॉर्टेंट नोट्स बनाओ, हाईलाइट करो चीजों को, उनको याद करो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस याद करो। हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि वो आपको अपॉर्चुनिटी देता है अपनी नॉलेज को एनहांस करने के लिए। हाँ, कुछ क्वेश्चन बड़े होते हैं, कुछ क्वेश्चन छोटे होते हैं, कुछ क्वेश्चन ईजी होते हैं, कुछ क्वेश्चन हार्ड होते हैं, बट क्वेश्चन क्वेश्चन होते हैं। और क्वेश्चन मात्र एक परिस्थिति होती है जिसको आपको अपनी नॉलेज की मदद से ऑब्जर्व करके उसके सॉल्यूशन तक पहुँचना है, मैथमेटिकली कम्युनिकेट करके, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। उसको कोई ऐसे बड़ा हवा बनाने की जरूरत नहीं है। नॉलेज है तो बड़े से बड़ा क्वेश्चन हम कर लेंगे। अब इसको एक, एक सिंपल स्केल पे, एक सिंपल, अ, रूल के साथ लेके चलो जो कि नेचर का रूल है। क्वेश्चन हो रहा है इसका मतलब मैं उस परिस्थिति को समझ सकता हूं। क्वेश्चन नहीं हो रहा है, बैक टू कॉन्सेप्ट्स, कॉन्सेप्ट्स को यानी कि नेचर में वापस अपनी ऑब्जर्वेशन शुरू करो। या तो दो ही परिस्थितियाँ हो सकती है ना, या तो क्वेश्चन के में जो इंग्लिश लिखी हुई है या हिंदी लिखी हुई है उसकी ग्रामर नहीं समझ पाया, तो उसके लिए सॉल्यूशन मुझे mathematics और साइंस के अंदर नहीं ढूंढना है, अपनी इंग्लिश और हिंदी में ढूंढना है, जिस, जिस लैंग्वेज में मैं पेपर दे रहा हूं या क्वेश्चन को रीड कर रहा हूं उसके अंदर ढूंढना है। तो वहाँ पर अगर आपको ग्रामर या फिर वो क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ नहीं आ रही है तो ठीक है, तो आप लैंग्वेज पर फोकस करो। अगर लैंग्वेज समझ आ रही है और फिर भी क्वेश्चन नहीं हो रहा है तो इसका मतलब आपको कॉन्सेप्ट अभी पूरी भ-, तरीके से आप उस कॉन्सेप्ट के साथ कनेक्ट नहीं हुए हो। तो उसी क्वेश्चन को एज अ अपॉर्चुनिटी समझ के उसको एक सिचुएशन बनाओ और उस सिचुएशन को स्टडी करो, दैट्स इट। स्टडी करने का तरीका क्या है? ऑब्जर्व करना है, मैथमेटिकली कम्युनिकेट करना है। जितना mathematics, mathematics का ज्ञान आपके पास है उससे जवाब तक तो नेचर आपको खुद ब खुद पहुँचा देगा, ठीक है। तो वही फंडा जो नॉलेज लेने के लिए है वही क्वेश्चंस के अंदर भी अप्लाई करना है। And this is the right way of education and this is the right way to do questions. इस तरह करना है। कोई यहाँ पर नोट्स की कॉपी या शॉर्ट नोट्स या लॉन्ग नोट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस तरह के रिदम में मत फंसो। मैं बताऊँ, ये एक भ्रम है जो बहुत बुरी तरीके से हमारे एंटायर हमारी नसों में फैल गया है। यार खुद सोच के देखो, अगर ये इतना ही इफेक्टिव होता तो या हमारे देश में दस-दस लाख बच्चे अगर जेईई मेंस का पेपर देते हैं तो क्यों सिर्फ पांच छह हजार बच्चे ही 100 नंबर का आंकड़ा पार कर पाते हैं?
अगर ये इतना ही इफेक्टिव होता, क्या 10 लाख के 10 लाख बच्चे इंस्टीट्यूशंस में नहीं जा रहे हैं, स्कूल्स में नहीं पढ़ रहे हैं? पढ़ रहे हैं ना, लेकिन क्यों ये इतना इफेक्टिव नहीं है कि हमको एक क्वेश्चन जो कि मात्र एक सिचुएशन है उसको समझ के उसके सॉल्यूशन तक पहुँचाने लायक भी नहीं बना पा रहे हैं? तो इसका मतलब यही है ना, mathematics आपको क्या सिखाती है? डेटा देखो, उस डेटा के बेसिस पर अपने आप को, अ, इवॉल्व करो, आगे लेके जाओ। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम उसको एक गलत तरीके से, अ, अपने, अ, अपने सोसाइटी के अंदर हम लोग इसको क्या कर रहे हैं, इंप्लांट कर रहे हैं। द एग्जाम इज टफ, ये दुनिया का टफेस्ट एग्जाम है, नहीं है। अगर यार जेई इलेवन ट्वेल्थ आप लोगों के लिए टफ होने वाली है तो फिर बीटेक को तो महा टफ होना चाहिए, क्योंकि वहाँ तो इससे भी ज्यादा नॉलेज आपको मिलने वाली है। फिर तो मास्टर्स में जो पढ़ रहे हैं उन लोगों को तो हमें भगवान देवता मान लेना चाहिए और पीएचडी करने वालों को तो भगवान मान लेना चाहिए। तो ये जो आइंस्टाइन ये सब जो कर रहे हैं, आइंस्टाइन न्यूटन सर इन्होंने जो किया है, ये तो इस दुनिया के हो ही नहीं सकते हैं, ये तो दूसरी दुनिया से आए होंगे। क्या ऐसा है? नहीं है। सत्य को पहचानो, चीजें एक्चुअली में बड़ी आसान है। 2200 साल पहले इरेटोस्थीन परछाई देख के बता सकते हैं, समझ सकते हैं, सोच सकते हैं कि धरती गोल है। एरिस, एरिस्टार्कस ने चाँद का डायामीटर लूनर एक्लिप्स को देख के बता दिया था, और आज हम लोग बेसिक कैलकुलेशंस नहीं कर पा रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि पढ़ाई मुश्किल है, इसका मतलब ये है कि हम गलत दिशा में चल पड़े हैं, हमारा एंटायर एजुकेशन सिस्टम गलत डायरेक्शन में बढ़ चला है और वो हमारी हैबिट बन गई है। एक, एक मैं ना आप लोगों के लिए एक लास्ट, अ, इस, इस चैप्टर के बाद का जो लास्ट वीडियो होगी ना, वो एक ऐसा relation दिखाऊँगा, ह्यूमन साइकोलॉजी को मैथमेटिकली स्टडी करेंगे हम लोग, और वहाँ पर मैं आपको एक relation के बारे में बताऊँगा, और वो relation हम सब लोगों के साथ जुड़ा हुआ है कि हम वर्क कैसे करते हैं अपनी रियल लाइफ में, और उसका relation मैं जोड़ने वाला हूँ हमारी हैबिट्स के साथ, और हमारी हैबिट्स कैसे गवर्न होती हैं हमारे सोसाइटी की हैबिट्स के साथ, इनके बीच में क्या relation है, इन चीजों के ऊपर हम लोग एक मैथमेटिकल चर्चा करेंगे लास्ट लेक्चर के अंदर। ता-, पहले हम सारे relations को समझ ले, क्योंकि वहाँ पे कंपोजिट relations वगैरह इन सब का भी यूज करना होगा उस स्टडी के लिए, आउट ऑफ द सिलेबस होगा। लेकिन साइंस का मतलब ही क्या है, यहाँ पे कुछ भी syllabus out of the syllabus नहीं होता है, यहाँ पर चीजें होती हैं learning, understanding the nature, that is science. Nature में कुछ भी हो रहा है ना, उसको समझना ही साइंस है। यानी कि अगर मैं कहूँ कि मैं यहाँ पर, अ, वीडियो लेक्चर बना रहा हूँ और वो आप लोग देख रहे हो, इसके पीछे भी एक गहरा राज छुपा हुआ है जिसको आप कनेक्ट कर सकते हो। एनर्जी, एक्सर्जी, एक्सर्जी आप कॉलेज के टाइम पे पढ़ोगे अगर मैकेनिकल या सिविल लोगे आप या एरोनॉटिकल लोगे तो ठीक है, लेकिन आपको ये एक वर्ड मिल गया है तो आप इसके ऊपर अपनी रिसर्च कर सकते हो। एनर्जी, एक्सर्जी और एंट्रोपीस, इन, अ, ट्रिप तीन ई हैं ये, एनर्जी, एक्सर्जी और एंट्रोपी, इन तीन ई की मदद से आप इस दुनिया में हर चीज को कनेक्ट कर सकते हो। तो ये आपको अब ढूंढना होगा कि एंट्रोपी, ये तो खैर आप, अ, इलेवेंथ ग्रेड में ही पढ़ लोगे, ठीक है, लेकिन एंट्रोपी यहाँ पर बहुत छोटे पार्ट में दिया हुआ है, बट हम लोग एंट्रोपी को बहुत अच्छे से स्टडी करेंगे क्योंकि वो मेरा one of the favourite topic है। और मैं पर्सनली बताऊँ तो मैं एंट्रोपी को समझने में मैंने काफी साल लगाए हैं और फाइनली अब मैं कह सकता हूँ कि हाँ, मुझे अच्छे से वो बात समझ आ गई है। और उसके पीछे का कारण क्या था? ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन ही है जो उन सवालों के भी जवाब आपको लाकर देगा जिन सवालों के जवाब आप ढूँढने पर भी आपको नहीं।
नहीं मिल रहे होंगे ना, उन सवालों के जवाब भी ऑब्जर्वेशन के जरिए आप ढूंढ सकते हो। राइट डायरेक्शन में साइंस को पढ़ना है हमें और कुछ नहीं। हम लाइफ में सक्सेसफुल भी बनेंगे, हमारे रास्ते में कोई रोड़े ही नहीं आएंगे भाई, नहीं आएंगे। पहला रोड़ा ही बस यही है हमारी लाइफ का, पहली रुकावट बस यही है हमारी लाइफ का कि हम गलत डायरेक्शन से स्विच करके अपने आप को सही डायरेक्शन में ले आए। दैट्स इट, आपका काम अपने आप हो जाएगा। यकीन मानो साइंस आसान है, बहुत आसान है। जेई का पेपर आसान है, इस दुनिया में कोई पेपर टफ नहीं होता है, ये परसेप्शन क्रिएट किया जाता है। देखो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बोला जाए तो अगर पेपर टफ नहीं होगा तो लोग उसको उतनी प्रायोरिटी नहीं लेंगे, ठीक है, और ये इंस्टीट्यूशंस नहीं चलेंगे। चलो वो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू है, उसको साइड कर देते हैं, ठीक है, लेकिन सत्य भी हमें पता होना चाहिए ताकि बिजनेस के लिए भी कंपटीशन क्रिएट हो। और सत्य यही है कि साइंस, मैथ्स, आर्ट्स, कॉमर्स कुछ भी ले लो आप, कुछ भी टफ नहीं होता है। रॉन्ग डायरेक्शन के जरिए उसको टफ बनाया जाता है, ठीक है। रॉन्ग डायरेक्शन से हटो। कोई भी आपको लगता है आपको साइंस और मैथ पल्ले नहीं पड़ती है, राइट डायरेक्शन में पढ़ के देखो, मजा भी आएगा, इंटरेस्ट भी आएगा, और आप जहां भी चा-, जाना चाहते हो ना वहां पहुंच जाओगे। सही नॉलेज हर कोई लेगा, सीट्स नहीं बढ़ा सकते हम आईआईटी में, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सच्चाई को समझना, सीट्स नहीं बढ़ा सकते, जाएंगे वहां दस ही हजार बच्चे, ठीक है, लेकिन अगर हमारे देश का कट ऑफ बढ़ जाए तो इससे इस बात की तो संतुष्टि रहेगी ना कि यार चलो ज्ञान तो है हम लोगों के पास, और ज्ञान के लिए रिसोर्सेज की जरूरत नहीं होती है, क्योंकि ज्ञानी इंसान अपने रिसोर्सेज खुद डेवलप कर लेता है, उसके अंदर वो क्यूरियोसिटी बिल्ड हो जाती है कि वो फिर शांति से नहीं बैठ पाता है, वो कुछ ना कुछ करके अगर उसको रिसोर्स मिले तो अच्छे से यूज करेगा, नहीं मिले तो बना के फिर यूज करेगा, लेकिन अपने आप को सक्सेसफुल बनाएगा। तो राइट नॉलेज का बेनिफिट ये मिलेगा, आईआईटी मिले या ना मिले, हम अपनी लाइफ में कामयाब बनेंगे। कामयाब लोग आईआईटीएंस भी हैं, नॉन आईआईटीएंस भी कामयाब हैं, बहुत से सक्सेसफुल लोग हैं, बहुत से क्या, अगर मैं सक्सेसफुल लोगों में 100 लोगों की लिस्ट बताता हूं, देखो फ्रैंकली बोलता हूं, 100 लोगों का अगर मैं 100 सक्सेसफुल लोगों की लिस्ट बनाता हूं तो उसमें से 98 नॉन आईआईटीएंस हैं। सिंपल सा लॉजिक है, मैं आईआईटी के लिए कोई इतना बढ़ा चढ़ा के बात नहीं करूंगा। Yes they are very good institution, but they are very good institution, very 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 good institution for those people who have a great aim. अगर आपके पास बहुत बढ़िया एम है, मान लो एक एग्जांपल के फॉर्म में लेता हूं, मेरे पास एक एम है कि मैं रॉकेट साइंस की दुनिया में कुछ बड़ा और क्रांतिकारी काम करना चाहता हूं, बट मेरे पास इतने पैसे ही नहीं है कि मैं रॉकेट साइंस के लिए एक लैब बना सकूं, अपने लिए अफोर्ड कर सकूं, वो खर्चा निकाल सकूं। तो मैंने आईआईटी को चुना। आईआईटी को क्यों चुना मैंने? क्योंकि वहां पर लैब्स होंगी। भाई अभी तो कुछ भी नहीं है, मैं ज्यादा से ज्यादा दिवाली के पटाखे का बारूद जला सकता हूं और मेरे इससे ज्यादा अभी मेरे, मेरे खर्च करने की क्षमता नहीं है। तो मैंने आईआईटी को चुना क्योंकि वहां पर वो लैब मुझे मिलेगी और उस लैब के जरिए मैंने ज्ञान हासिल किया और इस दुनिया में रॉकेट साइंस की दुनिया में क्रांतिकारी खोज करके निकाला। अब आईआईटी मेरे लिए यूजफुल है। लेकिन हम किस मेंटेलिटी के साथ आईआईटी पढ़ रहे हैं? भाई प्लेसमेंट है, 100% प्लेसमेंट है, ऑल ओवर इंडिया में आईआईटी सबसे बेस्ट है, हम जॉब के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। और यकीन मानो हमारा इंडिया इसीलिए पीछे है।
ये बुरा लगता है ये सोच के, लेकिन इन सब चीज़ों पे हम लोग चर्चा ही नहीं करते हैं। हमारा इंडिया क्यों पीछे है? क्योंकि हम लोग यहाँ पर आईआईटी से पढ़ के बहुत ही तो कम स्टार्टअप्स खुल रहे हैं और खुल भी रहे हैं तो वो स्टार्टअप्स किसी बड़ी कंपनी के अंडर में है या फिर उनके उनके लिए वो बिक जाते हैं, मतलब कोई बड़ी कंपनी उनको खरीद लेती है, बाय कर लेती है। आज ज़रूरत है हमारे देश को अपना खुद का सुपर कंप्यूटर बनाने की। आज ज़रूरत है हमारे देश के लोगों को लोगों को स्टडी करने की, उनकी साइकोलॉजी को समझ के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अपने देश का स्वतंत्र बनाने की। हमें ज़रूरत है अपना सोशल मीडिया नेटवर्क बनाने की। हमें ज़रूरत है हमारा खुद का गूगल, हमें ज़रूरत है हमारा खुद का माइक्रोसॉफ्ट। नाम कुछ और होगा लेकिन उन चीज़ों की ज़रूरत है। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पर बस उन कंपनीज में काम करके अपना स्टेटस सिंबल बना रहे हैं। स्टेटस नहीं बनाना है, नाम बनाना है, नाम। क्योंकि जब आप नाम बनाओगे ना तो लोग आपके नाम से अपना स्टेटस बनाएंगे। वो नाम अचीव करना है जहां लोगों का स्टेटस हमारे नाम से जुड़ जाए, उस लेवल पर पहुंचना है। और उसके लिए हमने आईआईटीज को अगर 100% प्लेसमेंट की तरह देखा, नॉलेज ना लेने का जरिया ना समझ के, बल्कि एक अच्छा इंस्टीट्यूशन समझ के कि हाँ भाई यहाँ तो माइक्रोसॉफ्ट आएगी, विप्रो आएगी, ओरेकल आएगी, आईबीएम आएगी, ये सोच के गए तो हमारी दिशा ही गलत है। हम इंजीनियरिंग नहीं, इंजीनियर नहीं बन रहे हैं, हम अपने आप को रेडी कर रहे हैं किसी एक बड़े राजा के लिए, बड़े राजा के लिए बड़ा गुलाम बनने के लिए। देखो नौकरी नौकरी होती है, सच बता रहा हूँ, नौकरी नौकरी होती है। You are doing your work to, uh, क्या बोले, इंग्लिश में लाइन नहीं बनी, आप अपनी मेहनत कर रहे हो दूसरों के सपने पूरे करने के लिए और दूसरा एंजॉय कर रहा है, जो कि गलत नहीं है, क्योंकि उसने वो चीज़ खुद के दम पर हासिल करी है, इसलिए वो डिजर्व करता है ये करना। लेकिन क्या वो डिजर्वेंस आप नहीं कर सकते हो? क्या वो चीज़ आप अपने लिए नहीं कर सकते हो? कर सकते हो। राइट डायरेक्शन को चुनना बेहद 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 ज़रूरी है। हमें यहाँ पर चीज़ों को डेवलप करना होगा। ये इस बात को जितना सीरियसली ले सकते हो लो। सीरियस होने का मतलब टेंशन लेना नहीं होता है। सीरियसली लेने का मतलब ये है कि मुझे अपने देश को आगे बढ़ाना है। इस बात को मैं पहले भी किसी वीडियो में मैंने बोला होगा कि हमें बना के दूसरों को अपने ऊपर डिपेंडेंट बनाना है, अपने देश को नहीं, विदेशों को। हमें दूसरे देशों को अपने ऊपर डिपेंडेंट बनाना है। जैसे हमारा देश आज सोशल मीडिया की वजह से दूसरी कंट्रीज के एप्लीकेशन पर डिपेंडेंट है। यकीन मानो, आप सारे सोशल मीडिया को 10 दिन के लिए बैन करके देखो, हमारे देश में कितना बड़ा भूकंप आ जाएगा, एक बवाल सा, एक लहर सी चल जाएगी। हम इतने ज़्यादा डिपेंडेंट है। ये बहुत स्लो पॉइजन है जो एक तरीके से आप लोगों को इंडिपेंडेंट नहीं, कठपुतली बना रहा है। दो, अ, पचहत्तर साल पहले मैनुअली गुलाम बनाया जाता था, अब डिजिटली गुलाम बनाया जा रहा है। तो इस चीज़ को हमें समझना होगा। मैं कोई विद्रोह करने को नहीं कह रहा हूँ भाई, मैं शांतिपूर्ण इंसान हूँ, मैं समझदार बनने को कह रहा हूँ। हमें सोशल मीडिया यूज करना है, करो, अपने देश का सोशल मीडिया इतना बढ़िया बनाओ भाई, कोडिंग की दुनिया में इतना आगे बढ़ो। आपका टैलेंट स्नैपचैट में यूज हो रहा है, आपका टैलेंट फेसबुक को ग्रो करने में यूज हो रहा है, आपका टैलेंट इंस्टाग्राम को ग्रो करने में यूज हो रहा है, ठीक है, लेकिन आपका टैलेंट आपके अपने ऐप को बनाने में क्यों नहीं जा रहा है?
वो चीज हमें आज सवाल अपने आप से पूछना होगा। आज हम छोटे हैं, हमें अभी कोई काम नहीं करना है इस तरह का, लेकिन आज अगर हमारी मेंटालिटी राइट होगी तभी तो हम कर पाएंगे। हमें पैसों का ज्ञान भी तो लेना है आगे चल के, और आगे क्यों, अभी से क्यों नहीं ले सकते हैं हम लोग? क्योंकि अगर नहीं लेंगे तो हमें फंडिंग का पता ही नहीं होगा, और जब पता ही नहीं होगा भाई तो हमें फंडिंग का जब पता ही नहीं है तो हम अपनी बेसिक फंडिंग के मोहताज हो जाएंगे और इन दी एंड हमें नौकरी करनी पड़ेगी। हमारे सिलेबस में एवरीथिंग अबाउट मनी होना चाहिए, और इस चीज को लेकर हम सबको एक तरीके से <clears throat> आ, हर स्कूलों में जाके ये बात बोलनी चाहिए कि मनी के बारे में नॉलेज हमें देनी चाहिए। आप, आ, आ, जनरली ये वीडियोस बच्चे ही देख रहे होंगे, बट आप बच्चे अपने पेरेंट्स को बोल सकते हो कि मनी की नॉलेज हमें दिलवाओ। हमारे स्कूल में पीटीएम में जाते हो, हमारी शिकायतें सुनते हो, हमें डांटते हो, कोई बात नहीं। हर पेरेंट अगर एक बार स्कूल में ये अप्लाई करे, इस छोटे से मैसेज को अगर आप पहुंचा सकते हो, हर पेरेंट अगर स्कूल में ये बात आ, आ, बोलना स्टार्ट करे कि मनी की नॉलेज देना स्टार्ट करो, फर्क नहीं पड़ता उसने कॉमर्स लिया तभी पढ़ेगा, और कॉमर्स में भी तो रट्टू पोपट वाला ही ज्ञान दे रहे हैं। सक्सेसफुल आदमी सेल्फ लर्नर ही है, ये बात तो फैक्ट है। कॉमर्स में भी जो लोग बहुत आगे बढ़े हैं ना, ऐसा नहीं है कि हमारे सिस्टम ने कुछ बड़ा करके दिखा दिया है कि बच्चे बहुत आगे जा रहे हैं। सिस्टम अच्छा होता तो सब आगे जाते, पर सब नहीं जा रहे हैं। जो सिस्टम से हटके पढ़ रहा है वही आगे जा रहा है। अब मैं पता नहीं बातों बातों में कहां से कहां निकल जाता हूं, लेकिन ये सच्चाई है। ये बात इसीलिए निकलती है क्योंकि ये सच्चाई है, और इस सच्चाई को आपको फील करना होगा, ठीक है। एक अपील अपने स्कूल में करना स्टार्ट करो कि मनी के बारे में पढ़ाओ। भाई मैं वैज्ञानिक बनना चाहता हूं यार, अब मेरे को वैज्ञानिक बनना है, मुझे रिसर्च करने के लिए फंडिंग चाहिए, तो मैं वो फंडिंग कहां से लाऊं? हर कोई अंबानी के घर पैदा नहीं हो सकता है, तो मैं जिस भी फैमिली में पैदा हुआ हूं उसके पास उतना फंड अभी नहीं है, तो मैं फंड, मैं फंड मांग भी नहीं रहा। फंड्स को जनरेट कैसे किया जाता है अपने आइडियाज के जरिए, ये चीजें हमें कुछ प्रोजेक्ट्स दो, हमें कुछ टास्क दो, या हमें कुछ सिखाओ इसके बारे में। ये स्टॉक मार्केट क्या है, हमें सट्टा लगाने वाला स्टॉक मार्केट का ज्ञान नहीं चाहिए। ओहो स्टॉक मार्केट में पैसा लगा दो पैसा बढ़ जाएगा। स्टॉक मार्केट में शेयर्स का मतलब क्या होता है, मुझे दूसरों के शेयर्स में पैसा लगाना चाहिए या अपनी कंपनी खोल के अपने शेयर्स की वैल्यू को बढ़ाना चाहिए? असली वेल्थ कहां बनेगी? इन सब चीजों के बारे में सवाल उठाओ। बी क्यूरियस यार, ये आपका हक बनता है। इस एज में आप लोग सवाल नहीं उठाओगे, कोई टीचर आपको क्लास से बाहर निकाल देता है, कोई बात नहीं, निकल जाओ, लेकिन अपनी क्यूरियोसिटी जारी रखो, पूछो। बता रहा है सामने वाला वो सही पर्सन है, उससे पूछो। नहीं बता रहा है, टरका रहा है, छोड़ो, मत पूछो, खुद ढूंढो। ये कर सकते हो ना, खुद ढूंढ सकते हो ना, क्योंकि नेचर में हर चीज का जवाब मौजूद है। बी एन ऑब्जर्वर, अपनी लाइफ में आप इंजॉय करना चाहते हो, ठीक है। ऐसी लाइफ का फायदा क्या, एक सत्य बताता हूं आप लोगों को। क्वेश्चन आंसर की वीडियो है बट अजीब सी बातें कर रहा हूं, लेकिन ये सत्य भी है। एक सत्य बताता हूं आप लोगों को। हम लोग चाहते हैं कि पढ़ लिख के हम ऐसे इंसान बने जब हम अपनी लाइफ में चिल कर सकें, बट एज एन ऑब्जर्वर एक बार उठ के चले जाना, अपने सराउंडिंग में घूम लेना, आपके रिश्तेदार, आपके भाई बहन जो भी होंगे बड़े, ठीक है, जिनकी एज 25 के बाद की है, क्या वो चिल कर रहे हैं? जवाब है नहीं।
वो स्ट्रगल कर रहे हैं, ठीक है। बेसिक अमेनिटीज के लिए या अपनी लाइफ में चिल होता हुआ दिख पाने के लिए ई एम आईज की जिंदगी जी रहे हैं। थोड़ा गहराई से ऑब्जर्व करोगे ना, हंसते हुए चेहरे के पीछे छुपे हुए ई एम आईज का बोझ छुपा हुआ है, उन चीजों को समझना होगा आपको, ठीक है। आ, ये इंस्टाग्राम वगैरह पे जो ये हंसती हुई फोटो आ जाती है ना, उस छोटी सी स्माइल के लिए बहुत सारा स्ट्रगल करना पड़ता है, तो वो स्ट्रगल कर रहे हैं। तो ऐसी पढ़ाई का अगर कोई बेनिफिट ही नहीं है भाई, पढ़ाई तो इस तरह से होनी चाहिए, लाइफ इस तरह से होनी चाहिए कि इंसान 40 की एज में रिटायर होना स्टार्ट हो जाए, तब वो चिल कर सकता है। आपको टाइम देना पड़ेगा। चिल मारने के लिए आपको साल में एक हफ्ते की छुट्टी लेके चिल मारने की जरूरत नहीं है। कामयाब इंसान बनो तो उस कामयाबी की राह में भी मजा आता है, कामयाबी मिलने पर भी मजा आता है, और कामयाबी मिलने के बाद पूरी जिंदगी भी मजा आता है। तो ऐसी जिंदगी जीने के लिए सही समय पे संघर्ष करना चाहिए और संघर्ष को इंजॉयबल बनाना है, संघर्ष करने में मजा आना चाहिए। और वो तभी आता है जब आप अपने सपने के लिए सही दिशा में संघर्ष करते हो। आपका सपना बड़ा है, दिशा गलत है, उस संघर्ष से जब कोई नतीजा नहीं निकलता है तब आप संघर्ष करना छोड़ देते हो और वहीं पर आप फेल हो जाते हो। मतलब ऐसा आपके साथ फ्यूचर में पॉसिबिलिटी बनती है। अब मैं अगर इस स्केल में बात करूं तो दस हजार में से पंद्रह हजार माइनस कर दो, इतने लोगों के लिए संघर्ष खत्म हो जाएगा। पंद्रह हजार लोग ही अपनी लाइफ को आ, आगे चल के संघर्षपूर्ण इंजॉयबल संघर्ष बनाएंगे। लेकिन उसमें से भी, क्योंकि मैं ये क्यों बोल रहा हूं, सक्सेसफुल लोग परसेंटेज में भी नहीं है, सक्सेसफुल लोग गिनती में हैं। तो गिनती के लोग ही इस चीज को, कोई लोग जल्दी क्विट करते हैं, कोई लोग थोड़े टाइम बाद क्विट करते हैं, कोई लोग थोड़े टाइम बाद और क्विट करते हैं, लेकिन सक्सेसफुल लोग क्विट नहीं करते हैं because they are enjoying their journey, ठीक है। तो इस बात को जरूर फील करना और इसी मोटिवेशन को अपने अंदर बिल्ड करके रखो। मोटिवेशन दो तीन दिन हमारी बॉडीज में रहता है, so be a self motivator. अपने आप को डेली मोटिवेट करो, मॉर्निंग में उठो, अपने आप को मोटिवेट करो। कोई बात नहीं, मॉर्निंग में भूल गए दोपहर में मोटिवेट करो, कोई रूल नहीं है कि मॉर्निंग में ही करना है। दोपहर में भूल गए नाइट में करो, लेकिन मोटिवेट अपने आप को डेली करो, क्योंकि जब आप, जब आप डगमगाओगे ना, जब आप थकोगे, तो यही मोटिवेशन आपको वापस से जगाएगा। जब आपको नींद आएगी ना, तो यही मोटिवेशन आपको प्रेरित करेगा जागने के लिए। और यही वो सेल्फ मोटिवेशन है जो आपको सोते हुए सपने नहीं दिखाएगा, जागते हुए अपने सपने पूरे करने के लिए आपकी राह बनाएगा। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है। चलो तो भाई अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो की लेंथ वैसी लंबी हो जाती है, आधे से ज्यादा लोग तो मेरी वीडियो इसीलिए नहीं देखते होंगे क्योंकि वो लेंथ देख के ही वो गायब हो जाते होंगे। लेकिन प्लीज अगर, अगर आप लोगों को लगता है, मैंने यहाँ अगर वर्ड का यूज किया है कि मैं आपको वैल्यूएबल ज्ञान देता हूं और ये वैल्यूएबल ज्ञान सच में लोगों की भलाई कर सकता है, लोगों को सही राह दिखा सकता है, तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर करो ताकि सही डायरेक्शन लोगों को दिखे और राइट वे ऑफ एजुकेशन इस एंटायर इंडिया में फैलना स्टार्ट हो। मुझे विदेशों से मतलब नहीं है भाई, अगर मुझे अपने देश के लोगों को राजा बनाना है तो टू बी वेरी फ्रैंक, ठीक है, अ, हिंदी में ही बोलूंगा कि इंग्लिश की वजह से कोई दूसरी कंट्री के लोग समझ जाए, राजा के लिए प्रजा चाहिए, ठीक है। तो मैं अपने देश के लिए चाहता हूं कि मेरे देश में सब राजा बने और दूसरे देश के लोग हमारे पर डिपेंडेंट रहें। आज के टाइम पर हम उन पर डिपेंडेंट हैं और ये सत्य है। इस चीज को हमें समझना होगा। एक और समय आ गया है, एजुकेशन के जरिए जो रूट है आपका, जॉब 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 चाहिए, इन सबसे मुक्ति मिल सकती है। जो कहते हैं ना, हम पहले अंग्रेजों से प्रताड़ित थे, परेशान थे, अंग्रेज भारत छोड़ो, अंग्रेज भारत छोड़ो, हम लोगों ने किया और 1947 में आज़ादी मिली। सेम वही चीज़ अभी हम लोगों को अपनी इस हैबिट से आज़ादी चाहिए होगी। और वो आज़ादी किस चीज़ के लिए चाहिए? वो आज़ादी चाहिए हमें अपनी उस हैबिट से जिसने वो हैबिट जो हमें दूसरी कंट्रीज पे डिपेंडेंट बना रही है। हमको उस तरफ अपनी हैबिट को ढालना होगा। 21 दिन में आदत बदल जाती है, 21 दिन की बात है, 21 दिन में वो हैबिट बनाओ, वो आदत, वो मेंटालिटी डेवलप करो जो डेली आपको प्रेरित करे एक सक्सेसफुल इंसान बनने के लिए, अपने देश के लिए कुछ क्रिएट करने के लिए, और ऐसी चीज क्रिएट करने के लिए जिस पर जो पूरी दुनिया में कोई क्रिएट नहीं किया होगा और वो हमारे देश पर यानी आप पर डिपेंडेंट होगा। अगर किसी एक चीज के लिए कोई पूरी दुनिया अगर आप पर डिपेंडेंट है तो कौन रोक सकता है आपको इस दुनिया का सुपर रिच इंसान बनने से? कोई नहीं रोक सकता है। Money is very important. Money को एथिक्स के साथ जोड़ के गलत, अरे पैसों की बात कर रहे हैं, इस तरह से मत लो। पैसा है तभी आपके पास कामयाबी आएगी, ठीक है, और कामयाबी तेजी से आएगी। मनी इज वेरी इंपॉर्टेंट, उसकी नॉलेज भी लेना स्टार्ट करो। मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, हालांकि एक वीडियो सीरीज बनाई है, मैं धीरे-धीरे उसको पूरा करूंगा अभी, क्योंकि मैं साइंस मैथ की वीडियोस बना रहा हूँ, बट उसमें 6 वीडियोस मैंने डाली हैं, वो आपको बेसिक्स के साथ जोड़ेगा मनी के, तो उसको एक बार जरूर देखना, ठीक है। यूट्यूब पर आपको मिल जाएगा और एप्लीकेशन में भी आपको मिल जाएगा। चलो तो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपका टेंथ क्वेश्चन। तो relation आर है आपके पास A A B B A B, be a relation on a set A B C, then the minimum number of ordered pair which when added to R makes it an equivalence relation R. देखो भाई सिंपलेस्ट क्वेश्चन है, स्क्रीन पे आपके सामने क्वेश्चन है, जैसे ये क्वेश्चन किया था वैसा ही ये क्वेश्चन है। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हो स्क्रीनशॉट ले लो, एप्लीकेशन के अंदर तो ऑलरेडी मैंने क्वेश्चंस को डाल रखा है। क्वेश्चन नंबर टेंथ आपकी जिम्मेदारी, भाई सेम टू सेम क्वेश्चन है तो क्यों ही करना है, सारे क्वेश्चन करके हमें याद तो करना नहीं है। इट्स टाइम कि सिमिलर क्वेश्चन है आप लोग करोगे और ये आपकी जिम्मेदारी, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। Is it true that every relation which is symmetric and transitive, uh, किधर गया, transitive is also reflexive? क्या कोई ऐसा, क्या ये ट्रू है कि जो भी relation symmetric होगा और transitive होगा उसका reflexive होना जरूरी है? जवाब है नहीं। और ये मैं क्यों बोल रहा हूं, ठीक है, मैंने बोल दिया, लेकिन अब मैंने नो बोला, क्वेश्चन हो गया, आगे बढ़ जाऊं, नहीं, इसको वेरीफाई करते हैं, ठीक है। अब कई लोगों के माइंड में आ गया होगा कि हाँ यार जरूरी थोड़ी है। अब मान लो कि यार मेरे पास एक सेट है, ठीक है, ए सेट है मेरे पास वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। एक symmetric relation बनाते हैं, एक ऐसा relation बनाते हैं इसके अंदर ए टू ए का जिसमें symmetric भी होना चाहिए। तो मैंने वन टू ले लिया और वन टू ले लिया मैंने, और यहां पर ले लिया मैंने, आ, टू वन ले लिया, ठीक है, वन टू ले लिया, टू वन ले लिया, और इसी relation को transitive भी बना दो, वन टू टू वन, तो यहां पर आ जाएगा वन वन, ठीक है। अब जरा इसको देखो, क्या ये relation symmetric और transitive है? यस, वन टू है, टू वन है, symmetric, वन वन है, वन वन है, symmetric, ठीक है। transitive के लिए देखते हैं वन टू टू वन, तो वन वन होना चाहिए, है, तो ये relation आपका symmetric भी हो गया, transitive भी हो गया। reflexive होने के लिए one one two two three three four four five five होना चाहिए था, तो वो यहां पर मौजूद नहीं है। इट मीन्स इस क्वेश्चन का आंसर हो गया इज इट ट्रू? नो, ये ट्रू नहीं है, ये फॉल्स है। तो देखो कितना इजी क्वेश्चन है, नॉलेज है तो क्वेश्चन इजी है, नॉलेज नहीं है तो क्वेश्चन मुश्किल है, ठीक है। अब मान लो हम reflexive reflexive के बारे में कुछ जानते नहीं, वही मैथमेटिकल रट्टा मार के a comma a belongs to R for all a belongs to set A, if a comma b belongs to R then b comma a must belongs to R and a b belongs to set A। इस तरह से याद करके इस क्वेश्चन को कर रहे होते तो कुछ समझ नहीं आता ये क्वेश्चन के अंदर करना क्या है, क्योंकि हम तब रटी रटाई ज्ञान के साथ आगे बढ़ते, लेकिन अभी हम जानते हैं कि भाई इसका मतलब क्या है। Types of relation हमने नेचर में ढूंढा, हमने इसको उस तरह से स्टडी नहीं किया, हमने इसको इस तरह स्टडी नहीं किया कि हाँ डेफिनेशन से याद करो क्वेश्चन करो ना, नेचर में हर चीज आपको नेचर में मिलेगी, ठीक है। चलो तो बढ़ते हैं आपके अगले प्रश्न की तरफ। Let a relation R be defined by this. तो आपको यहां पर बताना है आर ओ आर। अब यहां पर आती है अगली बड़ी मजेदार चीज जो कि आपको हेल्प करने वाली है। ये क्वेश्चन चूज करने के पीछे रीजन है कि हम समझें सेल्फ स्टडी कैसे करना है। अब अभी तक जितने भी लेक्चर्स मैंने relation and function के अंदर करवाए हैं आपको, ठीक है, उसमें मैंने कहीं पर भी इस चीज का जिक्र किया ही नहीं है, क्योंकि मैंने अभी तक आपको relation और Function का मतलब बताया है नेचर से ढूंढ के, relation को समझाया है और types of relation को बताया है, ठीक है। Relation जो ये कंपो, इसको हम कंपोजिट relation बोलते हैं, ये हमारी टेक्स्ट बुक के अंदर इलेवन ट्वेल्थ के दोनों के सिलेबस में है ही नहीं, बट ये चीज हमें पढ़ाई जाती है Function के अंदर, F O G X, G O, G O F X, इस तरीके से, यानी कि हम लोग पढ़ते हैं कंपोजिट Function के फॉर्म में, ठीक है, कंपोजिट Function के फॉर्म में। तो अभी relations के क्वेश्चन करने के बाद मैं आप लोगों को Function पढ़ाता और वहां पे जब कंपोजिट Function पढ़ाता तो मेरे पास ये आता। लेकिन मुद्दा क्या है, मुद्दा ये है कि यार चलो ये आ गया, ठीक है। अब जैसा कि एक मेंटालिटी मैं आप लोगों के अंदर डालने की कोशिश कर रहा हूं कि कोई भी चीज मुश्किल नहीं है, तो इसी बात को अगर हम सत्य मान के चलें तो हमको सिर्फ ये समझना होगा इस क्वेश्चन को जिसको हम अभी एलिजिबल नहीं है करने के लिए, अगर उसी क्वेश्चन को मैं देखूं कि मुझे आर ओ आर को ढूंढना है, आर ओ आर निकालना है, तो मैं सिर्फ और सिर्फ अपने आप से राइट क्वेश्चन पूछूंगा और वो क्या है, what is this, what is this, ठीक है। तो मैं यहां पर what is this के जवाब के लिए कुछ पन्ने पलटता हूं और आर ओ आर का मतलब ढूंढता हूं। तो यहां पर मुझे उस आर ओ आर का मतलब, यानी कि मैं ये जिस तरह बोल रहा हूं ना, इस तरह से आप सेल्फ स्टडी करोगे कि यार मेरे पास आ गया, कुछ नया आ गया, ठीक है। या तो भाई वो अगर सेम चैप्टर के अंदर है, पन्ना पलट लिया, किसी दूसरे चैप्टर से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, जैसे मान लो मैं relation के अंदर कॉम्प्लेक्स नंबर का एक क्वेश्चन डाल दूं, तो अच्छा relation मैंने पढ़ लिया है, कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं पढ़ा है, तो इस क्वेश्चन को मार्क कर लिया कि कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ने के बाद इस क्वेश्चन को करूंगा, जरूर करूंगा, मैं इन दोनों चैप्टर को मर्ज करके जो क्वेश्चन बना है उनका ज्ञान भी हासिल करना है, ठीक है। तो वो काम, ऐसी चीजें मुझे कॉपी में लिखनी चाहिए कि भाई क्या चीज अभी मैंने होल्ड पे रखी है और इसको मुझे फ्यूचर में करना है, ये सारी चीजें हमें लिखने चाहिए। ये आपके इंपॉर्टेंट नोट्स हैं, ये एक्चुअली में इंपॉर्टेंट नोट्स हैं। आपने नोट बना लिया भाई कि क्या करना है मुझे, ठीक है, क्या पेंडिंग है मेरा पार्ट, वो चीजों के नोट्स बनाने हैं।
तो यहाँ पर आर ओ आर, चलो इसका मतलब देखते हैं। तो ये मेरे लिए एक प्रॉब्लम नहीं है जो मेरे से हो नहीं रहा है, अब ये मेरे लिए क्या बन गया, एक अपॉर्चुनिटी बन गया कि चलो इसका मतलब देखते हैं, चीजें तो आसानी होती हैं, बस उसको सही वे में ऑब्जर्व करना है, ठीक है। तो अगर कोई एक चीज दूसरे पर डिपेंडेंट है और ये चीज तीसरे पर डिपेंडेंट है, ठीक है, ये सेट ए है, ये सेट बी है, ये सेट सी है, ठीक है, सेट ए बी पर डिपेंडेंट है, बी सेट जो है आपका सी पर डिपेंडेंट है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं ये कहूँ कि हम रियलिटी में अगर हमने, अ, जो एग्जांपल लिया था मिल्क प्राइस का ही लिया था, तो हम यहाँ कहते हैं transportation cost, retailers purchase price, ठीक है, रिटेलर सेलिंग प्राइस, ठीक है। अब भाई इसका जो परचेज प्राइस है वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट पे डिपेंड करेगा। अब इसको आप जोड़ दो, ये डी के साथ जुड़ा हुआ है कि भाई यहाँ पर पेट्रोल के प्राइस पे डिपेंड करेगा, पेट्रोल प्राइस पर ये डिपेंड करेगा, ठीक है। तो भाई पेट्रोल प्राइस बढ़ा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ा तो रिटेलर, अ, परचेजिंग प्राइस बढ़ गया, ठीक है, ये बढ़ गया तो सेलिंग प्राइस भी बढ़ गया। अब खैर ये डायरेक्ट relation है, कुछ ऐसे relation भी होते हैं, ये बढ़ेगा तो वो घटेगा, ये प्रोपोर्शनल relation है, ठीक है, ये बढ़ेगा तो वो घटेगा। जैसे ग्रेविटी में देख लो, आप जितना दूर जाओगे ग्रेविटेशनल फोर्स आपका कम होता जाएगा, तो वो, अ, अ, रेडियस बढ़ा, ग्रेविटेशनल फोर्स घटा, इनवर्स relation आ गया। तो अब देखो, तो भाई यहाँ पर जब मैं इस इन दोनों का कोई एक relation बनाऊँगा, ठीक है, मान लो वो relation है आर वन, ठीक है, फिर इन दोनों का relation बना आर टू, फिर इन दोनों का relation बना आर थ्री। अब देखना relation आर किन सेट्स में है, ठीक है, डी टू सी सेट में है, क्योंकि डी आपका इनपुट होगा, सी आपका आउटपुट होगा, ठीक है। Are to किसमें है, relation are to किसमें है आपका, सी टू बी सेट में है, सी इनपुट होगा, बी आपका आउटपुट होगा। और आर थ्री relation किसमें है आपके पास, बी टू ए सेट में है, ठीक है, बी टू ए सेट में है। आपने पेट्रोल का जो मौजूदा प्राइस है नाइनटी नाइन रुपीज हम ले लेते हैं, लिया, उसके हिसाब से आपने दस किलोमीटर के दायरे में ट्रक के जरिए दूध को ट्रांसफर, ट्रांसपोर्ट कराया, तो आपका जो भी कॉस्ट लगा वो लगा, तो पेट्रोल के प्राइस से इसका आउटपुट डिसाइड होगा। अब इसका जो आउटपुट है वो दूसरे relation के लिए क्या बन गया, इनपुट बन गया, दूसरे relation के लिए क्या बन गया, इनपुट बन गया। तो हम कहते हैं कि भाई नाइंटी नाइन के आउटपुट पर ट्रांसपोर्टेशन प्राइस जो थी मेरी वो निकल कर आई, तो यानी कि यहाँ पर एक relation लेता हूँ, नाइंटी नाइन पर मेरा आउटपुट आया टू हंड्रेड, ठीक है, नाइंटी नाइन पर मेरा आउटपुट आया टू हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ पर अब जो मेरा इनपुट है वो कितना है, टू हंड्रेड होगा, और उसकी वजह से जो मेरा आउटपुट आएगा, ये मैं खुद से फिगर्स ले रहा हूँ, ठीक है, आउटपुट जो आएगा मेरे पास, यानी कि परचेस कितने पे करेगा वो टू फिफ्टी पर करेगा, ठीक है। तो इधर से जो मेरे पास आया टू हंड्रेड पर जो उसने परचेस किया, परचेस जो आउटपुट है आपके पास दैट इज टू फिफ्टी। ये मान लो पाँच थैलियों का है, आधे आधे लीटर की पाँच थैलियाँ हैं, ठीक है। अब टू फिफ्टी पे उसने लिया और सिक्सटी के प्राइस पर उसने बेचा, तो सिक्स फाइव ज़ा थ्री हंड्रेड, यानी कि यहाँ पर टू फिफ्टी के इनपुट पर आउटपुट आएगा थ्री हंड्रेड का, दस रुपए का प्रॉफिट उसने रख लिया। तो अब जरा इस कड़ी को देखो, ठीक है, इस कड़ी को देखो तो आप देखोगे पेट्रोल प्राइस नाइंटी नाइन से आउटपुट आया टू हंड्रेड रुपीज का, ठीक है। अब ये टू हंड्रेड जो है यहाँ पर एज अ इनपुट आ गया अगले relation के अंदर, जिससे आउटपुट आया टू फिफ्टी। ये टू फिफ्टी अगले relation के अंदर इनपुट बन गया और इससे आउटपुट आया थ्री हंड्रेड। इन्हीं को बोलते हैं कंपोजिट relations. और अगर एक इनपुट पर एक ही आउटपुट है तो ये बन जाएगा आपका कंपोजिट फंक्शंस, दैट्स इट। तो अब देखो तो भाई आर ओ आर का मतलब क्या होता है, ठीक है, R one O R two, ठीक है, इस तरह लिखोगे R one O R two. तो ये हुआ relation, जैसे relation इन एक्स आपने लिखा है, ठीक है, तो यहाँ एक्स लिखने की बजाय relation R one in relation R two, ठीक है। तो आर के अंदर पहले आप इनपुट किसमें दोगे, पहले जो ब्रैकेट के अंदर है वो इनपुट आएगा। जैसे आर टू और आर वन था हमारे पास, ठीक है, तो यहाँ पर, आ, यहाँ पर आपका बनेगा R two of R one, तो आप इसको लिखोगे R two O R one. तो पहले किसके, पहले किस पे प्रोसेस किया जाएगा, आर वन relation पे, फिर आर टू relation पे प्रोसेस किया जाएगा। और उसके बाद अगर कोई और relation भी है, जैसे इस परिस्थिति में देखूं तो ये बन जाएगा R three O R one, simple, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, पहले आर वन में इनपुट दूंगा, उससे जो आउटपुट आएगा वो आर टू के लिए इनपुट बन जाएगा, फिर उससे जो आउटपुट आएगा वो आर थ्री के लिए क्या बन जाएगा, इनपुट बन जाएगा। दैट्स इट, क्वेश्चन डन, ठीक है। परिस्थिति को हमने समझ लिया। और देखा जाए तो mathematics में जो आगे चल के अभी Function में आप कंपोजिट Function पढ़ने वाले थे वो भी आपका फिनिश हो चुका है, ठीक है। तो एक अपॉर्चुनिटी मिली, हमने लर्निंग ले ली, और वे इतनी आसान थी, क्यों? क्योंकि mathematics में सब कुछ आसान है, ठीक है। चलो, तो अब अगर हम देखें यहां पर इस ज्ञान की मदद से, ठीक है, कि हमारे पास जो क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन को देखो आप, ठीक है, अब उस क्वेश्चन को देखो तो क्वेश्चन को अगर हम देखें यहां पर तो relation गिवन है मेरे पास r is equal to four comma five, four comma five, one comma four, one comma four, four comma six, seven comma six, three comma seven, done, ठीक है। तो आपको फाइंड करना है आर ओ आर, ठीक है। तो भाई दोनों में सेम ही relation है, यानी कि पहले ये एज अ इनपुट लिया जाएगा, ठीक है। तो भाई यहां पर मैंने क्या किया, आर ओ आर का सेट बनाता हूं, आर ओ आर का सेट बनाता हूं। अब पहला relation लेना है, इनपुट क्या होगा, फोर होगा, इनपुट क्या होगा, फोर होगा। इसके इनपुट से इसका इनपुट इस relation में, सिर्फ इस relation में जब मैं फोर को एज अ इनपुट दूंगा तो आउटपुट क्या मिलेगा मुझे, फाइव। अब ये जो फाइव है वो इस relation जो कि सेम ही relation है उसके लिए क्या बन जाएगा, इनपुट बन जाएगा। अब इसमें देखो फाइव इनपुट पर कोई आउटपुट आ रहा है, फाइव इनपुट पर कोई आउटपुट आ रहा है, जवाब है नहीं। तो यानी कि इस वक्त ये, ये वाला पार्ट इसके लिए एलिजिबल नहीं है, ये वाला पार्ट इसके लिए एलिजिबल नहीं है। कहने का मतलब है किसी भी relation के अंदर आप वही elements ले सकते हो जो आपके relation मतलब डोमेन के अंदर आते हो, तो ये वाला पार्ट इसमें एग्जिस्ट नहीं करेगा, ये वहां पर आएगा ही नहीं, यानी कि ये नल हो गया, खत्म हो गया। तो अगले इनपुट को लेते हैं, वन को लेते हैं, ठीक है। तो मैंने इनपुट दिया पहले वाले relation में वन, दोनों ही relation सेम है, बट ये भी पहला आर जो है उसको हम, अ, इनपुट लेंगे। वन इनपुट लिया तो आउटपुट आया फोर, फोर आउटपुट आया, ये आउटपुट उसी relation के लिए, ठीक है, दोबारा से क्या बन गया आपके पास, इनपुट बन गया। तो फोर इनपुट पर आपको आउटपुट मिल रहा है फाइव एंड सिक्स, फोर के इनपुट पर आपको फाइव एंड सिक्स मिल रहा है। तो इनपुट आपके पास वन था, इसका फाइनल आउटपुट जब आपने इनपुट वन दिया तो फाइनल आउटपुट क्या आया, फाइव एंड सिक्स। तो one comma five One comma six, one comma five, one comma six, ठीक है। सो देखो ये वाला पार्ट आपका डन, ठीक है। फिर अगेन अब हम फोर इनपुट लेंगे जिस पर आपका आउटपुट फाइव आएगा और सिक्स आएगा, तो फाइव और सिक्स पर देखो कोई भी इनपुट नहीं है तो वापस से लेने की जरूरत नहीं है। तो अब हम सेवन लेते हैं, सेवन लेने पर सिक्स आएगा, सिक्स कोई इनपुट है यहां पर नहीं है, थ्री लेता हूं सेवन आएगा, यस, तो थ्री इनपुट लिया, आउटपुट सेवन आया, सेवन को इसमें डाला, सेवन को डालने से सिक्स आया, तो थ्री के इनपुट पर सिक्स आउटपुट मिल रहा है, तो यहां पर आ जाएगा थ्री कॉमा सिक्स। तो ये बन गया आपका आर ओ आर का relation, ठीक है। इस आर ओ आर relation के अंदर दो relations को मर्ज करके फाइनल relation बना दिया, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि भाई transportation cost, retailer purchasing price और यहां पर रिटेलर सेलिंग प्राइस, तो आपने बेसिकली इसके और इसके बीच में अब relation ढूंढ लिया। कैसे? इसके इनपुट से ये आउटपुट देगा और ये आउटपुट इसके लिए इनपुट बन जाएगा। तो बेसिकली आपने इन, इस इनपुट और इसका फाइनल आउटपुट के बीच में relation ढूंढ लिया, तो कंपोजिट relation है, दो सेपरेट relation को मर्ज करके एक relation बना देना, गेम ओवर, फिनिश, आपका आंसर आ गया। यही है आपका कंपोजिट relation, ठीक है। तो ये रहा उस relation के लिए इनपुट वन पे फाइव आएगा, वन पर सिक्स आएगा और थ्री पर सिक्स आएगा, गेम ओवर, आपका relation डन। अब देखो यहां पर, यहां पर आता है आंसर, देख लेते हैं हम लोग यहां पर, यस, तो कहां गया क्वेश्चन नंबर कौन सा था, ये ट्वेल्व था। हम्म, तो वन, अ, यहां पर है वन फाइव, कहां दिखा, हाँ one five one six three six, yes the answer is correct, ठीक है। तो देखो हमने ढूंढा भी, समझा भी, ये मैंने आंसर क्यों चेक किया, मैं आपको एज अ स्टूडेंट वर्क करके दिखा रहा हूं कि आप जब सेल्फ स्टडी करोगे तो किस तरह से करोगे, ठीक है। चलो भाई अगले पार्ट पे आते हैं, आर इनवर्स ओ आर, ठीक है। अब इनवर्स ये भी हमने नहीं पढ़ा है, लेकिन हाँ टाइप्स ऑफ Function में हमने इनवर्स Function के बारे में सुना था। अब लेकिन कॉमन सेंस का यूज करते हैं, इनवर्स का मतलब ही क्या हो सकता है, जो मेरा इनपुट है और जो मेरा आउटपुट है पलट दो, आउटपुट इनपुट बन जाए, इनपुट आउटपुट बन जाए। तो आर इनवर्स ओ आर निकालना है मुझे, ठीक है। तो लो इस क्वेश्चन को भी करना कितना आसान होगा। हम यहां पर लिखते हैं आर इनवर्स ओ आर, पहले किसमें इनपुट जाएगा, relation के अंदर, फिर इस relation का जो इनपुट होगा उससे जो आउटपुट आएगा वो दूसरे relation के लिए जिसके साथ वो कंपोजिट हो रहा है, जिसके साथ वो मर्ज हो रहा है, उसके लिए वो एज अ इनपुट वर्क करेगा, ठीक है। तो भाई यहाँ पे पहले शुरुआत करते हैं, फोर का इनपुट देते हैं जिससे आउटपुट आएगा मेरे पास फाइव का एंड सिक्स का, ठीक है। अब यहाँ पर तो ये आर relation है, बट मुझे आर इनवर्स लिखना होगा, तो ये आ जाएगा five comma four, just switch कर दो, four comma one, six comma four, six comma seven, seven comma three, ठीक है, डन। अब इनवर्स relation कैसे ढूंढा हमने, सिंपल, जो इनपुट था आउटपुट, आउटपुट बन गया इनपुट, काम खत्म। इनवर्स का मतलब ही क्या हुआ, सीधे गए उल्टा आ गए, ठीक है। तो यही मतलब हुआ इसका। तो ये रहा आपका आर इनवर्स relation. तो भाई इस फोर के इनपुट पर आ रहा है फाइव और सिक्स, तो फाइव ये रहा, सिक्स ये रहा, सिक्स ये रहा, तो फोर के इनपुट पर आउटपुट मिलेगा आपको फोर, फोर सेवन, क्योंकि देखो फोर जब इनपुट लोगे तो जब फाइव आउटपुट आएगा, फोर इनपुट लिया, आउटपुट क्या आया मेरे पास फाइव, फाइव जब इनपुट गया तो आउटपुट क्या आया फोर, तो four comma four, four input लिया, अब फाइव और कहीं है नहीं है, फोर इनपुट लिया, आउटपुट क्या आया मेरे पास सिक्स आया, सिक्स के इनपुट पर मुझे मिलेगा फोर, तो फोर कॉमा फोर दो बार लिखने की जरूरत नहीं है। फिर से सिक्स इनपुट पर आपको, अ, फोर के इनपुट पर सिक्स आउटपुट मिलेगा, सिक्स आउटपुट आपका इनपुट बन जाएगा, इनपुट पर आपको आउटपुट मिल जाएगा सेवन, तो सि-, अ, sorry, sorry, four comma seven, input क्या है फोर, फाइनल आउटपुट क्या है सेवन, डन, ठीक है। फोर, फाइव, अ, फोर ले लिया मैंने, अब बढ़ते हैं वन की तरफ, तो अब मैं इनपुट दूंगा वन, आउटपुट आएगा फोर, ठीक है, आउटपुट आएगा मेरे पास यहां पर फोर, तो फोर आउटपुट मेरे पास, फोर आउटपुट आर इनवर्स के लिए क्या बन जाएगा इनपुट, तो ये वाला पार्ट हो गया यस, तो वन पे फोर आउटपुट है, एज अ इनपुट लेंगे, आउटपुट आएगा वन, तो यहां पर आ गया वन कॉमा वन, डन, ठीक है। अब लेता हूं मैं वन के बाद फोर लेता हूं, तो फोर वाला पार्ट तो मैं ऑलरेडी कर चुका हूं, ठीक है, फोर वाला पार्ट तो मैं ऑलरेडी कर चुका हूं, तो अब चलते हैं सेवन की तरफ। सेवन इनपुट लिया मैंने, जब मैंने सेवन इनपुट लिया तो आउटपुट आया मेरे पास सिक्स, आउटपुट आया मेरे पास सिक्स, तो ये रहा सिक्स और ये रहा सिक्स, तो मुझे दिख रहा है कि सेवन सिक्स, अ, सिक्स आउटपुट है, इनपुट बन जाएगा तो फोर आ जाएगा सेवन फोर, तो यहाँ आ गया seven comma four, seven six six seven, तो यहाँ आ गया सेवन सेवन, डन। अब सेवन के बाद चलते हैं थ्री पर, थ्री लिया सेवन आया, सेवन यहां पर कहाँ है, ये रहा, थ्री आ जाएगा, तो थ्री थ्री डन। ये रहा आपके पास आर इनवर्स ओ आर, काम खत्म, R inverse O R, we are done. चलो आंसर चेक कर लेते हैं अच्छे बच्चों की तरह। तो भाई ये कौन सा क्वेश्चन था, ट्वेल्थ क्वेश्चन था। ट्वेल्थ क्वेश्चन पे मेरे पास आया वन वन, ठीक है, फोर फोर, ठीक है, फोर सेवन, ठीक है, सेवन फोर, ठीक है, थ्री थ्री, ठीक है, सेवन सेवन, ठीक है, डन, सिंपल। देखो आसान सी चीज है ना, कितना आसान है साइंस और मैथ्स को पढ़ना, ठीक है। अब जो ये आपका थर्टींथ क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। फोर्टींथ क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क रहने वाला है, आप लोग खुद करोगे, यूट्यूब पर देख रहे हो तो कमेंट में आंसर देकर बताना, और हो सके तो एप्लीकेशन पर आकर प्रॉपर अपना आंसर लिख के पोस्ट कर देना मुझे, ठीक है। एप्लीकेशन का लिंक एज यूजुअल डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। So let A one two three four five, B one three, oh sorry ये तो मैं फोर्टीन्थ पढ़ने लगा था, माफ करना, thirteen. If relation R, if R be a relation, less than का सिंबल दिया है, from A is equal to one two three four to this, I E A B belongs to R, if A is less than B then R O R inverse is, ठीक है। वैसे तो ये क्वेश्चन भी आपको होमवर्क के फॉर्म में दिया जा सकता है, बट चलो देखते हैं। और यहाँ पर जो ये सिंबल दिया है ना, ये मिसप्रिंट है। If R be a relation, less than का जो सिंबल है वो मिसप्रिंट है। बेसिकली ये क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि आपका ए सेट और बी सेट के बीच में एक relation बनाया गया है, ठीक है, एक relation बनाया गया है। सेट क्या है आपके पास, ए सेट क्या है, सिंपली वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। और बी सेट आपके पास क्या है, बी सेट है आपके पास one three five seven nine ten eleven, ओ भाई साहब, seven nine ten, seven nine ten, seventeen twenty six, थर्टींथ के ऑप्शंस लिख दिए, माफ करना, ठीक है, मैंने थर्टींथ क्वेश्चन के ऑप्शंस लिख दिए। ए सेट है वन टू थ्री फोर, ठीक है, वन टू थ्री फोर, और बी सेट है मेरे पास वन थ्री फाइव, ठीक है, वन थ्री फाइव, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर है relation जो है वो है A comma B belongs to relation R if A is less than B, ठीक है, लेस देन लिखा है, इक्वल टू नहीं लिखा है, और आपको बताना है आर ओ आर इनवर्स, तो यहाँ पर आर इनवर्स पहले आ रहा है, ठीक है। चलो तो देखते हैं भाई यहाँ पर ए बी के बीच में relation बनाते हैं। वन को मैं किससे रिलेट कर सकता हूँ, one should be less than B, A should be less than B, तो वो थ्री और फाइव से छोटा है, one comma three, one comma five, done, ठीक है। अब टू लेते हैं, टू थ्री से छोटा है, two comma three, two comma five, done. अब थ्री जो है वो सिर्फ फाइव से छोटा है, थ्री कॉमा फाइव, फोर जो है वो सिर्फ फाइव से छोटा है, फोर कॉमा फाइव, relation बन गया मेरे पास। ये रहा मेरे relation के elements, ठीक है। अब बारी किसकी आती है, आर इनवर्स की। आर इनवर्स अगर मैं लिखूं, वन थ्री है, three one, five one, three two, five two, five three, five four, done. ये मेरे पास आर इनवर्स भी बन गया, ठीक है। तो देखो दोनों चीजें हमने लिख ली। अब आई गेस आप क्वेश्चन को कर ही लोगे आर ओ आर इनवर्स, ठीक है। तो भाई आर इनवर्स इनपुट लेंगे थ्री, चलो हम डायरेक्ट लिखते हैं आर ओ आर इनवर्स, थोड़े स्पीड में करते हैं, मैंने बातों में कोई लेंथ लंबी कर दी है तो क्वेश्चंस के जरिए छोटा करते हैं। थ्री इनपुट, थ्री इनपुट पर आउटपुट क्या आया वन, तो वन आउटपुट, अ, वन यहाँ है, यहाँ है, तो थ्री और फाइव आएगा, तो three comma three, three comma five, ठीक है। ये इनपुट है, आउटपुट आया, आर इनवर्स में आउटपुट आया, वो आर के लिए इनपुट बन जाएगा, तो इनपुट क्या था वन वन, तो आउटपुट आया थ्री फाइव, डन, ठीक है। अगला बढ़ते हैं, फाइव इनपुट है मेरे पास, जिससे वन आउटपुट आएगा, यानी थ्री और फाइव ही आएगा, यानी five three five five, done. Three input लूंगा, टू आउटपुट आएगा, ठीक है, थ्री इनपुट लूंगा, टू आउटपुट आएगा, टू यहाँ है, यहाँ है, ठीक है, जिससे मुझे मिलेगा three comma three, three comma five, ठीक है, three comma three, three comma five, तो three comma three, three comma five पहले से मौजूद है, तो लिखने की जरूरत नहीं है। अब चलते हैं फाइव पे, फाइव इनपुट लूंगा, टू आउटपुट आएगा, तो five three five five, five three five five मौजूद है पहले से। अब मैं वापस से फाइव इनपुट लेता हूं, थ्री आउटपुट आया, तो जब थ्री आउटपुट आया तो सॉरी फाइव इनपुट लिया, थ्री आउटपुट आया, ये थ्री इनपुट बना, ये इनपुट से आउटपुट क्या मिला मुझे फाइव फाइव, तो क्या फाइव फाइव पहले से लिख रखा है मैंने, यस लिख रखा है, कोई जरूरत नहीं है। अब मैंने वापस से फाइव इनपुट लिया, फोर आउटपुट आया, फोर आउटपुट जब इनपुट बनेगा तो वो इनपुट से मुझे क्या आउटपुट मिलेगा फाइव फाइव, तो फाइव फाइव मैंने पहले से लिख रखा है, आर ओ आर इनवर्स मेरा डन, ये बन गया मेरे पास आर ओ आर इनवर्स। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ मैच कर रहा है ए बी सी डी में से, इसमें कितने एलिमेंट है, चार एलिमेंट, तो चार एलिमेंट मेरे सी पार्ट में three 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 five five three five five, three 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 five five three five five, done, C is the right answer, as simple as that. तो देखो कितना आसान है ना सारी चीजों को करना। तो लास्ट जो फोर्टीन्थ क्वेश्चन है इसमें आपको यह भी बताना है कि कौन सा इनमें से relation Function है। तो Function ऐसा relation होता है जिसमें एक इनपुट पर एक ही आउटपुट आता है, बस उसी को हम लोग Function कहते हैं, दैट्स इट। तो अब आप अपनी सोच और समझदारी का इस्तेमाल करके फोर्टीन्थ क्वेश्चन करना, और वापस से अगर यूट्यूब पे देखा है तो आके कमेंट जरूर करना कि आपने उस चीज को किया और उसका जवाब क्या-क्या आया, ठीक है। ये आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पे, पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और अगर एप्लीकेशन में देख रहे हो तो आपके, आपको स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं है, इसी वीडियो के ऊपर आपको उसका सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 14 ये वाला आपको करना है एज अ होमवर्क, ठीक है। सो, इस लेक्चर के लिए इतना ही, माफ करना बातों की वजह से लेक्चर की लेंथ लंबी हो गई थी, लेकिन अगर आपको वैल्यूएबल ज्ञान मिल रहा है, अगर आपको वैल्यूएबल ज्ञान मिल रहा है तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर करना। सो, इस लेक्चर के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye, जय हिंद।